हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आज की इस वीडियो में। तो आज हम Fabric Patti और Cutwork के साथ palazzo pant का सबसे खूबसूरत डिज़ाइन बनाएंगे जो आपने पहले कभी नहीं देखा होगा। तो आपका ज़्यादा टाइम ना लेते हुए हम अपने इस डिज़ाइन को बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम अपनी Fabric Patti रेडी करेंगे। तो उसके लिए मैंने अपनी सेम palazzo pant वाले फैब्रिक से ये एक पट्टी कट की है। ये लगभग डेढ़ इंच चौड़ी रखी है मैंने, ये देखिए। और लंबाई में हमें थोड़ी ज़्यादा लेनी है क्योंकि हमें इससे छोटी छोटी पट्टियाँ कट करनी है। अब हम ना दोनों तरफ से इसे इस तरीके से फोल्ड करेंगे, दो दो पैर अंदर की तरफ। उसके बाद ना इसे इस तरीके से फोल्ड करते हुए यहाँ पे हमें किनारी की सिलाई लगा लेनी है। तो ऐसे हमने पट्टी पे किनारी की सिलाई लगा के ना इसे तैयार कर लिया है। अब हम इसे ना लगभग ढाई ढाई इंच के छोटे छोटे पीसेस कट कर लेंगे। तो ऐसे हमने सारी पट्टियाँ कट कर ली हैं। अब हम इन पट्टियों को ना ये वाले पेपर के ऊपर रख के स्टिच करेंगे। तो ऐसे हमने एक पेपर लिया है जिस पे मैंने ये दो सीधे सीधे मार्क कर लिए हैं। ये मार्किंग हमारी लगभग डेढ़ इंच चौड़ी है। ये देखिए, ये मार्किंग हमारी डेढ़ इंच चौड़ी है और मैंने इसके सेंटर में भी ना एक सीधी सीधी मार्किंग कर ली है। अब हमें इसी मार्किंग के ऊपर अपनी ये वाली पट्टियों को रखते हुए स्टिच करना है। तो ऐसे एक पट्टी लेंगे और उसे इस तरीके से रखेंगे और बिल्कुल सेंटर वाली मार्किंग के ऊपर ऊपर ना सिलाई लगा देंगे। तो हम पट्टियों के बीच में कोई भी गैप नहीं लेंगे, बिल्कुल साथ साथ करके इस तरीके से पट्टियों को रखेंगे और सेंटर वाली मार्किंग के ऊपर ऊपर सिलाई लगाते जाएंगे। तो ये देखिए, हमने पट्टियों के बिल्कुल सेंटर में सिलाई लगा ली है। अब हमने क्या करना है, एक पट्टी को ना इस तरीके से ऐसे घुमाते हुए ना यहाँ पे बाहर वाली मार्किंग के ऊपर ऊपर सिलाई लगा लेनी है। तो ऐसे ही हम सारी पट्टियों को घुमाते जाएंगे और सिलाई लगाते जाएंगे। तो ऐसे हम पट्टियों का क्रॉस बनाते जाएंगे और सिलाई लगाते जाएंगे। तो ये देखिए, हमने एक तरफ से पट्टियों को घुमाते हुए ना सिलाई लगा ली है। अब हमने दूसरी तरफ वाली पट्टियों को भी ना ऐसे ही घुमाते हुए सिलाई लगा लेनी है, लेकिन इधर वाली जो पट्टियाँ ना वो इसके ऑपोजिट घुमाएंगे, ऐसे इस तरीके से ऐसे घुमाएंगे ये वाली पट्टियाँ और यहाँ पे भी सिलाई लगा लेंगे।
तो ऐसे हमने पट्टियों पे दोनों तरफ सिलाई लगा ली है। अब हम दोनों तरफ से इसे बराबर बराबर कट कर लेंगे। तो ऐसे हमने अपनी fabric पट्टियों वाले पैटर्न को दोनों तरफ से बराबर बराबर कट कर लिया है। अब हम इस पैटर्न को ना अपनी palazzo pant के साथ स्टिच करेंगे। तो ये मेरी palazzo pant है और ये इसकी मोहरी वाली साइड है। पैंट को हम ऐसे सीधा करके रखेंगे और पट्टियों वाले पैटर्न को इसके ऊपर ऐसे उल्टा करके दोनों को बिल्कुल बराबर रखेंगे और यहाँ पे ठीक उसी सिलाई के ऊपर सिलाई लगाएंगे जिससे हमने पट्टियों को घुमाया है। तो ये वाली सिलाई हमने ऐसे लगा ली है। अब हम इस पैटर्न को नीचे की तरफ कर देंगे और यहाँ पे भी एक किनारे की सिलाई लगा लेंगे। तो ये देखिए हमने यहाँ पे किनारे की सिलाई भी लगा ली है। अब हमने इसके नीचे ना Cutwork वाला पैटर्न स्टिच करना है, तो चलिए वो कट कर लेते हैं। तो Cutwork का पैटर्न कट करने के लिए मैंने ये बुकरम का एक छोटा सा पीस कट किया है। ये लगभग दो इंच चौड़ा रखा है और लंबाई में ये उतना ही है जितनी हमारी palazzo pant की मोहरी है। और इसके बिल्कुल सेंटर में ना मैंने एक सीधा सीधा मार्क कर लिया है। अब हम एक छोटी सी बैंगल लेंगे इस तरीके से और इसे ना अपनी मार्किंग के ऊपर ऐसे रखेंगे, ऐसे रखेंगे और इसके ना बाहर बाहर बिल्कुल इसके बराबर बराबर मार्क कर लेंगे इस तरीके से। ऐसे ही हमने साथ साथ बैंगल को रखते जाना है और मार्क करते जाना है। तो ऐसे हमने Cutwork वाले पैटर्न को मार्क कर लिया है। अब हम इसे अपनी मार्किंग के साथ साथ कट कर लेते हैं। तो ये देखिए Cutwork का पैटर्न हमने ऐसे कट कर लिया है। अब हम इसे सेम palazzo pant वाले फैब्रिक के ऊपर पेस्ट कर लेते हैं। तो ये देखिए Cutwork वाले पैटर्न को ना मैंने सेम palazzo pant वाले फैब्रिक के ऊपर पेस्ट कर लिया है और इधर से आधे इंच का एक्स्ट्रा मार्जिन लेते हुए इसे फोल्ड भी कर लिया है अच्छे से। अब हमने ना इसके जितना ही एक और फैब्रिक कट करना है, बिल्कुल इसके जितना ही लंबा और इसके जितना ही चौड़ा। ये वाले फैब्रिक को हम ऐसे सीधा करके रखेंगे इस तरीके से और Cutwork वाले फैब्रिक को ना इस तरीके से इसके ऊपर उल्टा करके रखेंगे। दोनों को बिल्कुल बराबर रखेंगे और यहाँ पे बिल्कुल अपने Cutwork के किनारे किनारे पे सिलाई लगा लेंगे।
तो ये देखिए यहाँ पे हमने Cutwork के किनारे किनारे पे सिलाई लगा ली है। अब हमने ये ऊपर वाले एक्स्ट्रा फैब्रिक को यहाँ से ट्रिम कर लेना है अपनी सिलाई के साथ लगभग एक एक पैर का मार्जिन लेते हुए। तो ये देखिए ऊपर से हमने एक्स्ट्रा फैब्रिक को ट्रिम कर लिया है। अब हमने ना यहाँ पे एक एक कट लगा लेना है। ये कट आपकी सिलाई तक लगे, लेकिन ये ध्यान में रहे आपकी सिलाई ना कटे। तो सारे कट्स भी हमने इसमें लगा लिए हैं। अब हम इसे पलट लेते हैं इस तरीके से। तो ऐसे हमने सारे Cutwork को पलट लिया है। अब हम इसे प्रेस के साथ अच्छे से बिठा लेंगे और ये जो पीछे वाला फैब्रिक है ना, इसे भी हमने अंदर की तरफ ऐसे फोल्ड करते हुए ना प्रेस के साथ अच्छे से बिठा लेना है, बिल्कुल इसके बराबर बराबर। तो ऐसे हमने Cutwork वाले पैटर्न को प्रेस के साथ अच्छे से बिठा लिया है और पीछे वाले फैब्रिक को भी ना अंदर की तरफ फोल्ड कर लिया है प्रेस के साथ। अब हम इसे ना अपनी palazzo pant के साथ स्टिच करेंगे। Cutwork वाले पैटर्न को ऐसे खोल के रखेंगे और palazzo pant को ना इसके अंदर ऐसे दबाते हुए यहाँ पे हमने किनारे की सिलाई लगा लेनी है। तो ये देखिए हमने यहाँ पे भी किनारे की सिलाई ऐसे लगा ली है। अब हम पीछे से पेपर को निकाल लेते हैं। तो जहाँ पे हमारी सिलाई लगी होती है ना, वहाँ से पेपर को निकालना बहुत ही आसान होता है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमने पीछे से पेपर को भी निकाल दिया है और देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है हमारा ये palazzo pant का डिज़ाइन। तो अब हम क्या करेंगे, Cutwork के ये वाले कोने कोने पे ना एक एक पर्ल पेस्ट कर लेंगे फैब्रिक ग्लू के साथ। ये फैब्रिक ग्लू धोने से भी नहीं उतरती, इसलिए आप बिना टेंशन से इसके साथ पर्ल पेस्ट कर सकते हो। तो ये देखिए हमने सारे पर्ल यहाँ पे पेस्ट कर लिए हैं और ये सूख भी चुके हैं। देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है ना हमारा ये palazzo pant का डिज़ाइन। तो अब हम इसे फिटिंग की सिलाई लगा लेते हैं। तो ये देखिए इसे फिटिंग की सिलाई भी लग चुकी है और देखिए एकदम नया और कितना ब्यूटीफुल हमारा ये palazzo pant का डिज़ाइन बन के ऐसे तैयार हुआ है। तो अभी मैं आपको इसको पहन के भी दिखाती हूँ। तो पहनने के बाद हमारा एक खूबसूरत palazzo pant का डिज़ाइन कुछ ऐसे आ जाएगा। तो आप भी ये वाला डिज़ाइन अपनी palazzo pant पे ज़रूर ट्राई करें। तो अगर आपको मेरा ये डिज़ाइन और मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको Like और शेयर ज़रूर कीजिए, चैनल को Subscribe ज़रूर कीजिए। तो चलिए नेक्स्ट किसी और वीडियो के साथ मिलते हैं। Till then bye bye.